आज मैं Rava Idli बनाती हूँ और Kanchipuram Masala Idli बनाती हूँ, वो भी मेरे स्टाइल से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, welcome to my YouTube channel. उम्मीद है कि आप तमाम भी खैरियत से होंगे। अगर आप अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें तो फ़ौरन रेड कलर के सब्सक्राइब के बटन को क्लिक करें, बेल आइकन को भी हिट करें, ऑल के बेल को भी हिट करें। आज मैं Rava Idli बनाने के लिए माश के दाल को ली हूँ और जिसमें मेशर करते ही इसका तीन उतना हम रवा ऐड करेंगे। अब एक कप मैं माश के दाल को अच्छी तरह भिगो कर रखी थी। अब मैं बारीक सा पेस्ट बना लेती हूँ और इसको एक बाउल में डालती हूँ। बहुत बारीक सा हम पीस लिए। अब ये चावल का रवा है, Rice Rava. माश की दाल एक कप और रवा तीन कप, वन इस टू थ्री के हिसाब से मैं मेशर करती हूँ। वन इस टू थ्री के हिसाब से मैं ऐड करती हूँ। अब इसमें पानी डालकर अच्छी तरह वॉश कर लेती हूँ। वॉश करके तमाम पानी को अलग सा फ़िल्टर कर लेती हूँ। फ़िल्टर करने के बाद पानी नहीं सो निचोड़ कर माश की दाल में मिलाती हूँ। मिलाकर अच्छी तरह मिक्स कर लेती हूँ। ये मेजरमेंट बहुत इम्पॉर्टेंट है, वन इस टू थ्री। और इसमें नमक और थोड़ा सा बेकिंग सोडा ऐड करके ओवरनाइट ढककर मैं रख देती हूँ। हमारा बैटर इस तरह से रहना चाहिए। ओवरनाइट के लिए रख देती हूँ। अब Kanchipuram Idli बनाने के लिए टू टेबल स्पून oil, थोड़ा सा चने का दाल, माश का दाल, एक onion chopped, red chilli, curry leaves, ये तमाम डालकर अच्छी तरह से नरम कर लेती हूँ। और इसमें थोड़ा सा नमक भी ऐड करती हूँ और हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और हरा धनिया भी ऐड करके इसको भी मैं अच्छी तरह से नरम कर लेती हूँ।
अब वो ओवरनाइट के लिए मैं रखी थी। हमारा बैटर हाफ केटल था, अब थ्री बाई फोर हो गया है, अच्छी तरह खट्टा हो गया है। अब मैं इसमें हाफ बैटर अलेक्सा कर लेती हूँ और इसमें जो मसाला रेडी करे थे वो ऐड करके अच्छी तरह मिक्स कर लेती हूँ। अच्छी तरह मिक्स कर लिए। इसी तरह से हमारा बैटर होना चाहिए। अब इडली के प्लेट में ऑयल अप्लाई करके हम Kanchipuram Rava Idli और इसको Kanchipuram Masala Idli भी कहते हैं, और इडली प्लेट में हम डालते हैं। ऑलरेडी हम स्टीम के लिए टू मिनट्स पहले ही रख दिए थे। अब इसको हम ढककर पकाते हैं। हमारा कांचीपुरम इडली तैयार हो गया। अब हमको बाहर निकालकर कंप्लीट ठंडा होने के लिए रख देते हैं। ठंडा हो गया और कितना आसान से निकल रहा है। अब हम ऑर्डिनरी Rava Idli डालते हैं। दो को भी सेम बैटर है, उसमें मसाला ऐड करें और इसमें मसाला नहीं सो ऑर्डिनरी plain Rava Idli. इसको भी हम ढककर पकने के लिए रख देते हैं। हमारा प्लेन इडली भी तैयार हो गया। इसको भी थोड़ी देर छोड़कर हम निकालते हैं। हमारा Kanchipuram Rava Idli और ऑर्डिनरी Rava Idli दोनों भी तैयार हो गया। आप भी ज़रूर से ट्राई करें और इसको सर्व करते ही पीनट की चटनी के साथ। आज का ये रेसिपी Kanchipuram Masala Idli और ऑर्डिनरी Rava Idli आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइए। आपके कमेंट पढ़ना मुझे अच्छा लगता है। ये बहुत ही सॉफ्ट और टेस्टी से होगा। देखिए हमारा कांचीपुरम इडली कितना सॉफ्ट है। हमारा ऑर्डिनरी Rava Idli भी बहुत सॉफ्ट है। दोनों को इडली को आप ट्राई करें, कमेंट बॉक्स में बताइए आपको ये कैसा लगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स को शेयर करें और लाइक के बटन को हिट करें। इंशाअल्लाह एक न्यू रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ। अल्लाह हाफिज़।